पूर्व वायू सेना प्रमुख एस्पी त्यागी रेफिन मैनिका के अधिकारियों से मिलने की बात कबूल की पूर्व वायू सेना प्रमुख पर सवाल उठ रहे हैं सूत्रों के मताबिक पूर्व वायू सेना प्रमुख एन एक ब्राउन की भूमेका की जाच की जारी है ब्राउन जुलाई 2011 से दिसंबर 2013 तक वायूसेना प्रमुक थे, फिलहाल वो नार्वे में भारत के राज़दूत हैं ओगस्टा और कॉमनविल्थ कोटाले को लेकर बीजेपी ने कॉंग्रेस उपाध्यक्ष राहूल गांधी पर निशाना सादा है विजेपी सांसत किरीट सोमया ने पूछा है कि M.G.F. ने डेड़ करोर में बेची दुकान राहूल गांधी से वापस पांच करोर में क्यों खरी दी किरीट सोमया ने राहूल गांधी से M.G.F. के रिष्टों की जाच की मांग की है विजेमाल्या की सदसिता खत्म करने पर राजिसभा की एथिक्स कमेटी ने बैतक में फैसला लिया है आज राजिसभा में ये प्रस्ताव पेश किया जाएगा एथिक्स कमेटी के चेर्मैन डॉक्टर कर्ण संग ने कहा है कि विज़े माल्या के बारे में फैसला ले लिया है लेकिन सदन के पटल पर ये प्रस्ताव आने से पहले इस पर कुछ भी कहना उचित नहीं सुप्रेम कोट आज उत्तराखंड में राश्पती शाशन लगाने के मामने में सुनवाई करेगा मामने के सुनवाई के दोरान कोट ने टॉर्णी जर्नल से पूचा है कि क्या उत्तराखंड में सुप्रेम कोट की नेगरानी में शक्ती परिक्षन कराया जा सकता है केंद सरकार को आज अपना पक्ष रखना है उत्राखंड के जंगलों में लगी आग अब धीरे धीरे बुचने लगी है लेकिन धुएं और धुंद के चलते लोगों को काफी दिक्कते आ रही है लोगों को सास देने में तकलीफ और आखों में जलन सहित कई तरह की परिशानी आ रही है दुए से परेवरण को भी भारी नुकसान पहुच रहा है पठान कोर्ट हमले को लेकर ग्रिमंत्राले की संसदे समिती ने पंजाब और केंद्र सरकार की भोमिका पर सवाल उठाये है संसदे समिती ने अपने रपोर्ट में पूचा है कि खूफिया अलर्ट के बावजूद पठान कोर्ट एयर बेस में आतंकी कैसे ताखिल हुए इस रपोर्ट में कहा गया है कि सुरक्षा एजेंसिया आतंकी हमले से ने पटने के लिए तैयार नहीं थी पाकिस्तान खूफिया एजेंसी ISI फोन एप्लिकेशन के जरिये भारत में सुरक्षा बलों की जासूसी कर रहा है ग्रीव राच्यमंत्री, हरी भाई, पार्थी भाई, चौधरी ने लोग सभा में कहा है कि ISI, टॉप गन, MP जंकी, वीडी जंकी, टॉकिंग फ्रॉक जैसे गेम और म्यूजिकल एप के जरिये जासूसी के काम में लगी है बीगानेर से 50 किलोमेटर दूर थार के रेगिस्तान में उल्फा प्रिंट देखे जाने की बात सामने आई है रेगिस्तान में करीब 40 फीट गहरा और 5 फीट चौड़ा गढधा हो गया है प्रशासन ने मामिल की भीड़ता से जाच शुरू कर दी है आगरा में 361 उर्स शुरू हो गया है इस दौरान तीन दिनों तक के लिए परटक तार्श महल में शाह जहा और उनकी बेगम मुम्ताज की कबरों को देख पाएंगे खास बात यह है कि उर्स के मौके पर तार्श महल में सेलानियों के एंट्री फ्री रहेगी इस दौरान तार्श महल में कई काईक्रम भी होंगे राश्पती प्रडब मुखरची ने दिल्ली के विग्यान भावन में तिरसत्वी राश्ट्री फिल्म पुरसकार प्रदान किया मिताब बच्चन को फलो पीकू के लिए बेस्ट आक्टर का किताब मिला महीं एक्टरस कंगनर रनौट को फिल्म तनुवेट सुमनू रिटर्न्स के लिए सर्वश्ष्ट अभिनेत्री का अवर्ड मिला ये उनका तीसरा राश्ट्री पुरसकार है इसके पहले उन्हें साल दोज़ाराट में फैश्ट के लिए सर्वश्ष्ष्ट सहाय कभिनेत्री और साल दोज़ार पंदरह में फिल्म क्वीन के लिए सर्वश्ष्ष्ट पुरसकार मिल चुका है बेस्ट फीचर फिल्म के लिए बाहु बली तो बेस्ट डारेक्टर के कैटेग्री में फिल्म बाजरा मस्तानी के लिए संचा लीला भनसाली का अवार्ड मिला बेस्ट पॉपलर एंटर्टेंब्म का प्रुसकार बजरंगी भाईजान को मिला वही मुनाली ठाकुर को मोह मोह के धागे गाने के लिए बेस्ट फीमिल प्लेबाक सिंगर का अवार्ड मिला एफ सिक्स्टीन विमान का सौधा ना होने से बॉक लाए पाकिस्तान ने अमेरिका को गीदर भब की दी है पाकिस्तान के सुरक्षा मामलों के सलाकार सर्टाज अजीज ने कहा है कि अगर अमेरिका ने एफ सिक्स्टीन लड़ा को विमान खरीदने के लिए पैसे नहीं दिये तो वो कहीं और विमान खरीद लेंगे सीरिया के अलिपो शहर में हवाई हमले का एक और वीडियो सामने आया है सोशल मीडिया पर अप्लोड किये गए इस वीडियो में रॉकेट हमले के बाद की भगदर और विल्डिंग की तबाही को दिखलाए गया है ओलम्पिक टॉर्च मंगलवार को स्विजर लैंड से ब्राजील की राजधानी रियो डी जनेरियो लाई गई यहां अगस्त के महीने में ओलम्पिक खेला जाएगा जिसके लिए जोशोर से तैयारिया शुडू कर दी गई ड्राइवर सहित आफकी जिगा ड्राइवर रहित कार के प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए गूगल और फियेट क्राइसलर के बीच समझोता हो सकता है जल्दी दोनों कमपनियों के बीच समझोता की गोशना हो सकती है गूगल काफी अरसे से अपने इस मुख्यमंत्री नितीश कुमार आज दर्भंगा दोरे पर है दर्भंगा में मुख्यमंत्री जीविका समू की महिला सदस्यों की सभा में भाग लेंगे इसके अलावा सीम ग्रामेर विकास व्यभाग के अधिकारियों और जन प्रतिनिद्यों के साथ बैठक करेंगे सीम के मिधलांचल दोरे को काफी एहम माना जा रहा है गया के जी आरपी ने हटिया पट्टा एक्स्प्रेस ट्रेन में शापे मारी की पुलस ने 25 बोतल विदेशी शराब और 5 देशी शराब की पाउच को जब्त किया है पुलस ने इस मामले में दो सगे भाईयों को भी गरफतार किया है ये दोनों जार करण से शराब लाकर पटना में ज्यादा दाम पर बेशते थे बहार में शराब बंदी को लेकर राज इस सरकार गंभीर है उत्पात विभाग में बीते एक महीने में 19,000 से जादा चापे मारी की है इस दौरान 40,000 लीटर से जादा देशी और 15,000 लीटर से अधिक विदेशी शराब जब्त की गई वही 1300 लोगों को गिरफ़तार भी किया गया अभी भी 1000 लोग जेल में कैद है तोटल 1278 लोगों को जेल भेजा गया था उसमें से 264 लोगों को कोटने बेल दिया है तो अब देख लिए कि कि इतना लो परसेंटेज है बेल का बने इतने बाकी लोग जो हैं 1278 में 264 को बेल हुआ है तो लगवग एक हजार लोग अभी भी जेल के अंदर हैं मतलग कि यह हमारी जो नई उत्पाद तर्तिनीती बनी है और हमारे जो एक्ट में एमेंडमेंट हुआ है और जो पेनल्टी को एस्ट्रिंजिन किया गया है उसी का रिजल्ट है कि इतनी अधीक मात्रा में लोग अभी भी जेल में हैं पटना में अब एरपोर्ट पर भी शराबियों की जाच होगी ब्रेथ हैनलाईजर से लैस उत्पाद विभाक याधिकारे एरपोर्ट पर यात्रियों की जाच करेंगे पट्ना के डियमे सब एरलाइन्स काम्पनियों को निर्देश दिये हैं नियम के मताबिक अगर यात्री बाहर से शराब पीकर आएगा तो उसे गिरफतार कर लिया जाएगा और अंगाबाद में डायन का आरोप लगा कर एक महिला को ना सर्फ सरया निर्वस्त करके बेज़द किया गया बल्कि उसकी चमकर पिटाई भी की गई गटना गो थाने के बेर का गाउं की है आरोपों के मताबिक घसीटे हुए महिला को घर से बाहर निकाला गया फिर गाउंवालों ने निर्वस्तर कर लाटी डंडो से पिटाई की महिला की इसके बाद गाउंवालों ने एक कमरे में उसे बंद कर दिया पेड़ित की माँ ने इसकी सूच्णा गो थाने को दी तब जाकर पूलस ने उसे मुक्त कराया और गो अस्पताल में इलाज गया पूरा मार लग फिलहाल पेड़ित महिला जाजापुर गाउं में अपने रिश्टिदारों के घर रुकी है पूलस से इनसाफ के गुहार लगारिये इन सब के बीच पूलस ने 19 लोगों के खिलाफ मामना दर्ज किया है और दो लोगों की गिरफतारी भी हुई है समस्तेपुर के वो फस्सिल थाने में अपराधियों ने 15 लाख रुपे की लूट की खटना को अंजाम दिया घुर्लग गाउं के पास अपराधियों ने केनरा ब्रांग के ब्रांच मानेजर से 15 लाख रुपे लूट लिये ब्रांच मानेजर जोतिश कुमार किराए की कार से 15 लाख रुपे लेकर बिकरमपुर बांदे ब्रांच में जमा करने जा रहे थे उसी दोरान दो बाइक पर सवार चार अपराधियों ने उनकी काड़ी रोक ली और हथियार के बल पर 15 लाख रुपे लूट लिये पुलिस ने इस मामले को में कार ड्राइवर समें तीन लोगों को हिरासत मिलिया प्राइविट स्कूलों की मनमानी को बढ़ावा देने के खिलाफ युवा RLSP ने पटना के इंकम टाक्स गुलंबर के पास प्रदर्शन किया इस दोरान कारे करताओं और पुलिस के बीच धक का मुकी भी की कारी करताओं का आएकर गुलंबर पर C.M. नितिश कुमार का पुतला फूखने का कारे करम था लेकिन पृशास्तर ने उन्हें रोग दिया पटनार्ट कॉलेज के चात्रों ने प्रिंसिपल के खिलाफ मुहीम छेर दी है। प्रिंसिपल चंद्रबूशन श्रिवास्तव और हॉस्टल इंचार्ज विनोध कुमार के सामने हुई थी। इस विवाद को लेकर चात्रों में कॉलेज प्रशासन को लेकर काफी नाराज की है। आखे बाद लोगों का गुस्सा शान्त हुआ। पटना सिटी के दीदारगंश रिलाखे में एक हाइवर ट्रक विजली की तार से जा लगा जिसकी वज़ा से तीन लोगों की मौत हो गई। तीनों युवक एक ही परिवाल के रहने वाले थे। बोशपूर जिले में पंचाय चुनाव की रंजिश में हत्या की फेरिस्त लंबी होती जा रही है। ताजा घटना जिले के उद्वंत नगर थाने के बिलावर गाउं की है। जहां आप राधियों ने मुख्या प्रत्याशी के रिष्टतार को गोलों से चलनी कर दिया। चानकाई के मताबिक मारे गए शक्स के छोटे भाई रंजीत चौधरी का आपरादे कर रेकॉर्ड रहा है और रंजीत चौधरी के विरोधी गुट ने ही इस वारदात को अंचान दिया है। खटना के बाद इलाके में तनाव का माहौल है। नालंदा के कंगर सराय में रुतिक राज अपरंड कान का आरोपी आशीश कुमार पुलिस को चक्मा देकर फरार हो गया। कहा जा रहा है कि आरोपी पानी पीने के बाहरे पुलिस को धक्का देकर फरार हो गया। इसे नाराज लोगों ने सडक और रेलमार को जाम कर प्रदर्शन किया साथी प्रशासन के खिलाफ जम का नारे बाजी भी की हाला कि सूश्टा मिलने के बाद S.P. मौके पर पहुँचे और लोगों को आरोपी की जल्द गिरफतारी का आश्वासन दिया जिसके बाद लोग शान्त थे लिए और अंगाबाद में जहरीली शराब से मौत का मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि ओबरा में संदिक्द हालाप में दो लोगों की मौत हो गई जब कि चार लोग गंभी रूप से बिमार हो गए नितकों में एक विजह के परिवार वालों ने शराब पीने से मौत की पुष्टी की उधर दूसरे मौत शिवकमार सोनी के पाईशन मौत को नेच्छरल देथ बता रहे हैं सारण में बारी चकदी डियारे से पुलस ने चार नकसलियों को गिरफतार किया है गिरफतार नकसलियों में एरिया कमांडर अनिल सहनी भी शामिल है इनके पास से तीन कोकर बंग, चार राइफल, 250 कार्टूस, सहे 2,5,000 रुपे बरामद हुए मधिप्रदेश की खंडवा रेलवे स्टेशन पर चायल लाइन संस्था की मदद से पुलस ने कुछ लोगों के चंगों से 8 बच्चों को आजाद कराया सभी बच्चे बिहार की मोतिहारी जिले के रहने वाले हैं और इनके उम्र 12 से 15 साल बताई जा रही हैं दलाल इन्हें फैक्टरी में काम कराने के लिए इन दौर ले जा रहे थे सारसा में जीविका संगटन के कारिक्रा में मुख्य मंतरी नितीश कुमार शामिल हुए स्टेडिय में 10,000 से जादा महिलाओं ने पूर्ण शराबंदी के लिए मुख्य मंतरी के प्रती आभार जटाया इस कारिक्रा में कोसी प्रमंडल की तीन जिले मदेपूरा, सुपॉल और सहरसा की महिलाएं शामिल हुई जीविका से जुड़ी महिलाओं के इस टॉल को मुख्य मंतरी ने देखा और कारिक्रिम की शुरुआत की इस तोरान मुख्य मंतरी ने शराबंदी पर जमकर भाशन भी दिया निदेशक सिध्धांत है राज्यों के लिए उसमें लिखा हुआ है कि राज्यों की जवाद देई है कि लोगों के स्वास्त पर पोसं पर ध्यान दें और इस त्रिस्टिकों से सराब को बंद कराएं मुख्य बंदी निदीश कुमार ने कहा है कि शराब मंदी एक बहुत बड़ा फैसला है मुख्य बंदी निदीश कुमार ने कहा है कि शराब मंदी एक बहुत बड़ा फैसला है इस फैसले ने एक बड़ा सामाजिक परिवर्तन किया है कि शराब मंदी एक साधारन फैसला नहीं है एक साधारन सरकारी फैसला नहीं है यह अंडिरने ऐसा है कि आपके सहियोग से यह बहुत बड़ा जना अंगोदन बन गया है और इसने सामाजिक परिवर्तन की बुनियाद रहती बिहार में किता बड़ा परिवर्तन आ रहा हमने तो बिहार में बहुत कुछ करने की कोशिष की सड़के बने यह जो हमारा मितला का चेत्र दो हिस्से में बटा हुआ कोशी के दो तरफ उसको जोड़ने के लिए भी हम लोगों ने पहल की शराबंदी को लेकर बिहार के मुखे मंत्री नितीश कुमार और रगवर्दास के बीच जुवानी हमले पर राजनिती तेज हो गई है जेडियो विधायक श्याम रचक ने रगवर्दास के बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया के साथ नसीहत भी दी वहीं जेडियो के बयान पर बीज़िपे नेता संचर मयूग ने पलटवार किया है सुनन पर आउट होने वाले लोग जारखन में हमें चुनोती नहीं दे सकते हैं जारखन में हमारी लोग प्रिये सरकार है और सराबंदी का जिसका गोल्ड मेडल हासिल करना चाहती है जदियो की सरकार स्पेशल पैकेज की मॉनिटरिंग के लिए बिहार विदान सभा की ओर से सभी दलो को मिला कर बनाई गए विशेश शमी पी के सभी पदों से बीजेपी ने अपने आपको अलग करने का अलान कर दिया है विजेपे नेता सोशील मोदी ने इसके पीछे सम्रधानिक पहलू का हवाला दिया है उसके किर्यानवेन और उसके अनुस्रमन उसकी इंप्लिमेंटेशन और मॉनिटरिंग करने के लिए सभी प्रमुक दनों के नेताओं को मिलाकर एक विशे समीती का गठन किया गया है वहीं सुशील मोदी के इस कदम को जेडियू बिहार विरोधी बता रहा है लेकिन अब इसके लिए वो परसान है सुशील को और मोदी जी और वो चाटुकार्ता की प्रकास्टा में आकर किरके इस तरह का बक्तब दे रहा है मेरा सला होगा कि बिहार के विरोध में बोलना बंद करें समीधान के विरोध में बोलना बंद करें निया वली के प्रक्रियां में बोलना बंद करें और उनको थुरा सला में देता हूं किसी हीली स्टेस्टर में जाकर करें कुछ दिन वो आराम करने का काम करें बिहार क्रिकेट संग बिहार अंडर 19 क्रिकेट टीम के खिलारियों के चैन के लिए दो दिवसे चैन शिवर का आयजन किया गया है पत्ना के मौईनल हक स्टेडियम इस आयजित शिवर का उधगाटन सूबे के कला और संस्क्रिसी मंत्र शिवचंदर राम ने किया शिवर में बिहार के सभी जिलों से सैक्डों खिलारी हिस्सा ले रहे हैं जिसमें से 30 खिलारियों का चैन किया जाएगा जिनें BCCI प्रस्रेक्शन दिलाएगी ये पहला मौका है जब बिहार के उभरते क्रिकेट खिलारियों को BCCI के कोच ट्रेनिंग देंगे लातिहार जिले के हेरहंच थाना इलाखे में पुलिस ने नकसलियों के तीन बंकर को धोस्त कर दिया ये बंकर से रिंदांग में घरे जंकल में था बंकर से पुलिस ने हथियारों और विसफोटो को का जखीरा भी बनामत किया है पिछले साल देववर्व में श्रावणी मेले के दोरान मची भंगदर के हाला जैसी घटना को रोकने के लिए 30 सदस्यों की एंटी आरेफ की टीम पटना से देवगर पहुची है भंगदर जैसे इस्तिती से निपटने के लिए आम लोगों को गुर्ब बताए जाएंगे और उने जागरूंग भी किया चाएगा सीथी नियुकती की मांग को लेकर ज्छार्खन में टेट पास पैराशक्षकों को ने एक बार फिर आंदोलन शुरू कर दिया है सूबे के 42 सौ पैराशक्षक खरताल पर चले गया है और राजभवन के सामने अनशित कालीन धर ना दे रहे है ज्छार्खन काबनेट ने सीएंटी और एस्पीटी एक्ट में संशोधन के प्रस्ताव को मनजूर कर लिया है प्रस्ताव के मताबिक जमीन मालिक को अपनी भुमिक की का प्रकर्ति परिवर्तन का अधिकार मिल गया है नए संशोधन के मताबिक अनुसूचित जाती की जमीन को खनन और उद्यों के अलावा अब किसी ओषना के तहट सरकार ले सकती है संशोतन में ये भी है कि जमीन जिस काम के उदेश्य से ली जाती है और वो पाँच साल में शुरू नहीं होती है तो वापस कर दी जाएगी जारकर में मुख्यमंती रगवर्दास के जनसमवाद काईकरम के एक साल पूरे होने के मौके पर सूच नमबर वन में सीएम का जनसमवाद काईकरम आयुजित हुआ यहां मुख्यमंती रगवर्दास ने योश्टा बना अभियान के लिए बहतर सुचाव देने वालों को सम्मानित किया जनसंबात कारिकर्म के दोरां सीम रगवर्दास ने कहा कि सरकार की कोशिश है कि वो जल्द से जल्द लोगों की समस्याओं का समाधान निकाले जेवियम के बागी विधायकों की सुनवाई स्पीकर कोट में हुई जिसमें जेवियम विधायक प्रदीप वियादव के गवाह का क्रॉस वरिफिकेशन किया गया बाबुलाल मराणी और गैर मौजूद होने की वज़ह से उनके गवाह का वरिफिकेशन नहीं हो पाया तुमका के पूर्वर जिला पैशल सदर से भागवत राउत की हत्या के विरोध में आज तुमका बंध है मंगलवार को दुधारी मोहले में अपराधियों ने भागवत राउत को गोली मार दी थी इस हत्यकारण के पीछे किसका हाथ है अभी पूलिस कुछ भी नहीं बता रही है हाला कि पूलिस अपराधियों की चल से चल के रफदारी का दावा जरूर कर रही है खूटी जिले में पीलफ़ाई उग्रवादियों का उतपाद जारी है कर रहा थाना क्षेत्र में उग्रवादियों ने गोली मार कर बाब बेटी की हत्या कर दी बताया जाड़े कि अखलेश गोब के दस्ते में दश्रत साहू और उसकी बेटी नीमा की हत्या कर दी दश्रत साहू हाल ही में पोलिस मुटबेर में मारे गए पीलेफ़ाई एरिया कमांडर दिनेश्ट साहू के चाचा थे पोलिसस हत्याकान को वच्चस्व की लडाई बता रही देवगर में बीजेपी के केंद्रिय संगठन महामंत्री सौधान सिंग श्रमबंत्री राजपालिवार जहारखन के प्रदेश प्रभारी त्रवेंद्र सिंग रावतनी बावा मंदिर में पूजा आरचना की